What's up everyone, welcome back to the channel. आज हम शुरू करने जा रहे हैं एक शानदार टॉपिक ऑफ macroeconomics जो कि है foreign exchange rate. तो foreign exchange rate में जितने भी टॉपिक्स आते हैं उन सबको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, समझेंगे और देखेंगे क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो इस टॉपिक में हमें परेशान करती हैं। आइए जल्दी से इस इंटरेस्टिंग टॉपिक को शुरू करते हैं और आराम आराम से एक एक कॉन्सेप्ट को समझते हुए कंप्लीट भी करते हैं। चलिए लेट्स बिगिन। तो चलिए जी शुरू करते हैं हम लोग foreign exchange rate के साथ और क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या टॉपिक इसके अंदर आपको समझने हैं वो देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास होता है कि what is a foreign exchange and what is foreign exchange rate. तो बहुत सिंपल है, हमारे देश की करेंसी को छोड़ के जितनी भी अदर करेंसीज हैं, चाहे वो डॉलर हो, चाहे वो पाउंड हो, चाहे वो दिरहम्स हो, चाहे वो दिनार हो, कोई भी, कोई भी अदर करेंसी जो हमारे देश से अलग किसी भी कंट्री में चलेगी वो हमारे लिए एक foreign exchange है। ये चीज़ माइंड में सेट कर लो, ठीक है। अब foreign exchange rate क्या है? जिस रेट पे एक करेंसी दूसरे करेंसी से बदली जाती है उसको foreign exchange rate बोलते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल आपको दुबई घूमने के लिए जाना है, ठीक है, यूएई जाना है, तो वहां पे चलता है दिरहम्स। अब अगर आपको एक दिरहम लेना है तो it is somewhere around rupees twenty three. मतलब अगर आपको एक दिरहम लेना है ना तो आपको अपने कितने देने पड़ेंगे, 23। दो लेने हैं तो 46 देने पड़ेंगे। तो यहां पे क्या हो रहा है, हम जब एक करेंसी को दूसरे करेंसी से एक्सचेंज कर रहे हैं तो जिस रेट पे एक्सचेंज कर रहे हैं ना उसको हम foreign exchange rate बोलते हैं, समझे। तो what is foreign exchange? Foreign exchange refers to all the currencies other than the domestic currency of a country. जैसे इंडिया की करेंसी इंडियन रुपी है, इसको छोड़ के जितनी भी करेंसीज होंगी वो सब foreign exchange होगी हमारे लिए, US dollar, British pound etcetera. Rate क्या होगा? The rate at which one currency is exchange for other, ठीक है। It represents the price of one currency in terms of another currency. जैसे एक डॉलर सेवेंटी फाइव का आजकल एट्टी, एट्टी फाइव के आसपास होता है। The value of one rupee will be rupee one, one upon seventy five, zero point zero one three dollars आ गए, यानी एक रुपए में zero point zero one three dollars आएंगे, तो बहुत कम। यानी डॉलर हमारे से कितना स्ट्रांग है और हम लोग कितने वीक हैं डॉलर से, है ना। इसके बाद हमारे पास आ रहा है गाइस करेंसी एप्रिसिएशन और करेंसी डेप्रिसिएशन। इसको समझाने के लिए मुझे एक पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझाना पड़ेगा। इसको हम बोलते हैं करेंसी डेप्रिसिएशन एंड एप्रिसिएशन। अब ध्यान से समझना, एज्यूम करो कि आपको वही दुबई घूमने के लिए जाना है, ठीक है। दुबई में चलता है दिरहम्स। दिरहम्स को कैसे लिखते हैं? वन ए ई डी, ठीक है। और वो कितने का है? ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का है फॉर एग्जाम्पल, सही है जी। एक, अ, दिरहम कितने का है? ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का है। अब सपोज आपने थोड़े टाइम बाद चेक करा, यही दिरहम कितने में आने लगा? ट्वेंटी रुपीज़ में आने लगा। यानी पहले जो चीज़ ट्वेंटी में नहीं आती थी अब वही ट्वेंटी में आ जाती है। पहले ट्वेंटी में नहीं आता था, अब ट्वेंटी में आ जाता है। तो सर ये क्या हुआ है? यहां पे क्या हुआ है? यहां पे आपकी वैल्यू एप्रीसिएशन हुई है, यानी जो मेरी डोमेस्टिक करेंसी है ना उसका एप्रीसिएशन हो गया है। सर एप्रीसिएशन कैसे हो गया? देखो पहले कोई चीज़ बीस में नहीं आ रही थी, अभी वही चीज़ बीस में आ रही है, तो बीस रुपए की वैल्यू बढ़ गई या नहीं बढ़ गई? इसको क्या बोलते हैं? करेंसी एप्रीसिएशन। कौन सी करेंसी? Domestic currency. लॉजिक को पकड़ के चलना, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं फॉर एग्जाम्पल वन ए ई डी यानी कि एक दिरहम वही ट्वेंटी थ्री रुपीज का है, और अब क्या हो रहा है, वही अगर ए ई डी मुझे लेना है तो आज वो आ रहा है ट्वेंटी फाइव में। मतलब पहले जो चीज़ ट्वेंटी थ्री में आ जाती थी वो अब ट्वेंटी थ्री में आ ही नहीं रही। कितने पे रुपया मांग रहे हैं? पच्चीस रुपए मांग रहे हैं, पहले तेईस में हो गया था। तो यानी मेरे ट्वेंटी थ्री में जो चीज़ पहले आ जाती थी अब ट्वेंटी थ्री में आती नहीं है। क्या ट्वेंटी थ्री का वैल्यू कम हो गया? ट्वेंटी थ्री में पहले वो चीज़ आती थी, वैल्यू कम हो गया नहीं हो गया? इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं करेंसी डेप्रीसिएशन। हमारा जो डोमेस्टिक करेंसी है वो डेप्रीशिएट हो गया है, ठीक है। अब एक चीज और याद रखना, अगर डोमेस्टिक, अगर डोमेस्टिक डेप्रीशिएट होता है तो जो फॉरेन करेंसी है ना वो एप्रीशिएट हो जाता है। इसमें इन्वर्स चलता है, मतलब अगर आपका डोमेस्टिक करेंसी का वैल्यू कम हो रहा है ना, इट मींस फॉरेन का वैल्यू बढ़ रहा है। सिमिलरली अगर डोमेस्टिक एप्रीशिएट हो रहा है, इट मींस जो फॉरेन है वो डेप्रीशिएट हो रहा है। सर इस कॉन्सेप्ट को दोबारा समझा दो। देखो यहां पे क्या हो रहा था, यहां पे डोमेस्टिक करेंसी एप्रीशिएट हो रही थी। एप्रीशिएट होने का मतलब पहले जो एक दिरहम ट्वेंटी थ्री का आता था अब वो ट्वेंटी में ही आ जाता है, तो हमारी करेंसी क्या हो रही थी? एप्रीशिएटेड। सर फॉरेन पे इस पर क्या इंपैक्ट है? हमारे लिए फॉरेन करेंसी क्या है? हमारे लिए फॉरेन करेंसी है दिरहम्स।
ठीक है, हमारे लिए फॉरेन करेंसी क्या है? दिरहम्स। अब जरा मेरी बात को समझो, पहले एक दिरहम 23 में आता था, मतलब एक लेना है तो 23 देने पड़ते थे, अभी तो 20 में आ जाता है, 20 में आता है नहीं आ जाता, यानी हमारे लिए वो सस्ता हो गया या नहीं हो गया? हमारे लिए वो सस्ता हो गया। अगर हम अप्रिशिएट हो गए तो वो डेप्रिशिएट हो गया, क्योंकि हमारे लिए सस्ता हो गया ना, तो फॉरेन करेंसी डेप्रिशिएट हो गया। सिमिलरली पहले एक दिरहम 23 का आता था 23 में, अभी आता है 25 में, 23 में नहीं आ रहा, महंगा हो गया। इसका मतलब हम डेप्रिशिएट हो गए तो फॉरेन करेंसी एप्रिशिएट हो गया। फॉरेन करेंसी क्या हो गया? एप्रिशिएट हो गया। ठीक है या नहीं है? परफेक्ट है या नहीं है? क्योंकि देखो वो महंगा हो गया ना हमारे लिए, पहले 23 में आता था 25 में आता है, महंगा हो गया, यानी वो एप्रिशिएट हो गया, हम हो गए डेप्रिशिएट। अब समझो अब क्या होगा, अगर सामने वाला हमें सस्ता पड़ता है, जैसे पहले कोई चीज 23 की आती थी, अब 20 की आने लगती है, हमें सस्ता पड़ता है तो हम ज्यादा खरीदेंगे। ज्यादा खरीदने से क्या होता है, ज्यादा खरीदने से इंपोर्ट बढ़ जाते हैं, ज्यादा खरीदने से इंपोर्ट्स बढ़ जाते हैं। अब सर अगर ऐसा हो कि हम डेप्रिशिएट हो जाएं, डेप्रिशिएट का मतलब होता है कि सामने वाले को हम सस्ते पड़ते हैं। पहले एक में ही उसको सिर्फ 23 रुपीज मिलते थे, अब एक में ही उसको 25 मिलते हैं। ऐसे मान लो जैसे टॉफी है, एक दिरहम में पहले 23 टॉफीज, एक दिरहम में अब 25 टॉफीज, ज्यादा मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं? तो वो क्या करेगा, ज्यादा डिमांड करेगा, ज्यादा डिमांड करेगा तो हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी। तो याद रखना जब भी हम डेप्रिशिएट होते हैं ना, हम डेप्रिशिएट होने का मतलब है हम सामने वाले को चीप पड़ते हैं, सामने वाले को सस्ता मिलता है, सामने वाले को सस्ता मिलेगा तो वो ज़्यादा मांगेगा, ज़्यादा मांगेगा तो एक्सपोर्ट होगा, ठीक है। और अगर हम एप्रिशिएट हो जाते हैं, एप्रिशिएट का मतलब हम ज़्यादा सामान खरीद सकते हैं, हमारी वैल्यू बढ़ गई है, तो हमें सामने वाला चीप पड़ रहा है, सामने वाला डेप्रिशिएट हो गया, तो इस केस में हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ते हैं। क्लियर हुआ? बड़े ध्यान से समझना है डोमेस्टिक के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा है और फॉरेन के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा है। समझने वाला टॉपिक ज्यादा है, रटने वाला टॉपिक कम है, इसीलिए मैं धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं इस टॉपिक को। क्लियर हुआ? देखो एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन, बस लॉजिक याद रखना कि आपकी वैल्यू अगर कम हो रही है तो आप डेप्रिशिएट हो रहे हो, आप डेप्रिशिएट तो सामने वाला एप्रिशिएट, आपकी वैल्यू बढ़ रही है तो आप एप्रिशिएट हो रहे हो, आप एप्रिशिएट हो रहे हो तो सामने वाला डेप्रिशिएट हो रहा है। इसके बहुत सारे क्वेश्चंस अलग-अलग सैंपल पेपर्स में दिए गए हैं, बहुत सारे वेरियस सैंपल पेपर्स जिसमें आप इनके बहुत सारे एग्जाम्पल्स क्वेश्चंस आएंगे। बट मैं हमेशा से फेवर करता आया हूँ ओसवाल गुरुकुल। तो अगर आपको इसका सैंपल पेपर लेना है तो आप लास्ट टेन ईयर का ओसवाल गुरुकुल बाय कर लो। लास्ट टेन ईयर का ओसवाल गुरुकुल इस तरीके का आता है। एक बहुत अच्छी बुकलेट आती है जिसमें कि CBSE लास्ट टेन ईयर के सॉल्व पेपर हैं। और देखो सबसे अच्छी बात कि सारे सब्जेक्ट्स एक ही बुकलेट में आ गए, यानी आपका English, physical, maths, accounts, eco, BST as per latest pattern 2012 से लेके 2022 तक पिछले 10 ईयर के सारे सेट्स, दिल्ली, आउटसाइड दिल्ली, हर चीज इस पर्टिकुलर बुकलेट में अवेलेबल है। तो आपके लिए बेस्ट सैंपल पेपर होने वाला है। अगर आप देख रहे हो कि बोर्ड्स आ रहे हैं और बोर्ड्स में आपको एक पिछले 10 सालों के क्वेश्चंस कहाँ पे मिल सकते हैं एक ही जगह पे, तो दिस इज द बुक जो आपको मदद कर सकती है, जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो वहां से बाय कर सकते हो और अदरवाइज आपकी ऑफलाइन मार्केट्स में भी आपको मिल जाएगी। बस याद रखना लास्ट टेन ईयर सॉल्व पेपर्स, इससे आप पिछले दस सालों के सभी क्वेश्चंस और पेपर सॉल्व कर पाओगे। इससे अच्छा बूस्ट नहीं हो सकता किसी भी प्रिपरेशन में। तो गो फॉर इट, चेक करो। एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन समझ आ गया? आओ अब इसको पढ़ते हैं। क्या है एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन। देखो करेंसी डेप्रिसिएशन का क्या मतलब होता है, जो मैंने आपको अभी बताया। It refers to decrease in the value of domestic currency. क्या होने वाला है? Decrease in the value of domestic currency. बच्चों अपनी करेंसी की बात हो रही है, और एप्रिसिएशन मतलब increase in the value of domestic currency. अच्छा, जब ये हमारे, अगर हमारा वैल्यू कम हो गया, इसका मतलब सामने वाले को हम सस्ते पड़ रहे हैं, है ना, तो एक्सपोर्ट बढ़ेगा। It leads to increase in exports. और अगर हमारा वैल्यू बढ़ गया, एप्रिशिएट हो गए हम, हम एप्रिशिएट हो गए तो सामने वाला सस्ता हो गया, सामने वाला सस्ता हो गया तो हम ज्यादा सामान खरीद लेंगे, इंपोर्ट बढ़ेगा। क्लियर है? फिर आपको एग्जाम्पल लिखना है। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ डॉलर में लिखा हुआ है, देखो एक डॉलर सेवेंटी था, एक डॉलर सेवेंटी फोर हो गया। चलो सोचो, पहले डॉलर के सेवेंटी देने पड़ते थे, अभी डॉलर के सेवेंटी फोर देने पड़ेंगे, सेवेंटी में आ नहीं रहा, डेप्रिशिएट हो गया, है ना। और उल्टा कर दूं अगर, पहले सेवेंटी फोर में आता था, अभी सेवेंटी में ही आ जाता है, तो एप्रिशिएट हो गया, वैल्यू बढ़ गई। परफेक्ट। चलो अब आ रहा है हमारे पास कितने प्रकार के foreign exchange rate होते हैं। तो there are three kinds of foreign exchange rates बेटा जी। सबसे पहला होता है फिक्स एक्सचेंज रेट, दूसरा होता है फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट, तीसरा होता है मैनेज फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट। आओ मैं आपको धीरे धीरे इन तीनों के बारे में समझाता हूं। फिक्स एक्सचेंज रेट क्या है, फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट क्या है और मैनेज फ्लोटिंग क्या है। सबसे पहले फिक्स समझो। What is fixed exchange rate system? तो देखो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम नाम में लिखा हुआ है फिक्स्ड। इस एक्सचेंज रेट सिस्टम में जो एक्सचेंज रेट है ये कौन फिक्स करेगा? It is fixed by the government. सरकार फिक्स करती है। सर सरकार कैसे फिक्स करेगी? मतलब कोई ना कोई वैल्यू तो चाहिए ना कि भाई एक डॉलर कितने का, कैसे फिक्स, फिक्स करें। तो इसको फिक्स करने के लिए सरकार ने दो सिस्टम निकाले हुए हैं। एक को हम गोल्ड स्टैंडर्ड बोलते हैं, एक को हम ब्रेटन वुड्स बोलते हैं। एक को हम क्या बोलते हैं? एक को हम बोलते हैं गोल्ड स्टैंडर्ड। अगर आप कोई भी बुक पढ़ोगे आपसे पूछा नहीं जाएगा, ये मैं आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। और एक को हम बोलते हैं ब्रेटन वुड।
ठीक है, तो इन दोनों ही सिस्टम्स में ये कहा गया है कि जब भी आप एक्सचेंज रेट फिक्स करो तो एक्सचेंज रेट फिक्स करते टाइम आपको कोई ना कोई एक्सटर्नल वैल्यू चाहिए। भाई किसी ना किसी की रिस्पेक्ट में तो एक्सचेंज रेट फिक्स करोगे ना। अब वो एक एक्सटर्नल वैल्यू क्या हो सकती है, या तो वो होगा गोल्ड, या फिर वो होगी कोई फॉरेन करेंसी, या फिर क्या होगी कोई फॉरेन करेंसी। तो एक्सचेंज रेट सेट करने के लिए हमने दो चीजें रखी हुई हैं, इधर इट इज गोल्ड और it is a foreign currency. अगर वो गोल्ड है तो हमने बोला कि भाई फॉर एग्जाम्पल एज्यूम कर लो, वैसे ही समझाने के लिए मैं तुम्हें बोल रहा हूं कि फॉर एग्जाम्पल एक ग्राम गोल्ड एक हजार रुपए का है। एक ग्राम गोल्ड कितने का है? एक हजार रुपए का, ठीक है। और एक ग्राम गोल्ड, एक ग्राम गोल्ड दस डॉलर का है। एक ग्राम गोल्ड कितने का है? दस डॉलर का। तो अगर अब हम गोल्ड की रिस्पेक्ट में देखें तो ये वाली वैल्यू सेम है, कमोडिटी वैल्यू सेम है, एक ग्राम एक ग्राम। तो इसका मतलब अगर मैं गोल्ड की रिस्पेक्ट में देखूं तो एक हजार रुपए की वैल्यू किसके बराबर हो गई? दस डॉलर के। किसके बराबर हो गई? दस डॉलर के। यहां से और सिंप्लीफाई करूं तो एक डॉलर बेसिकली सौ रुपए का हो गया। देखो बात समझ आई या नहीं आई? मैंने क्या करा, मैंने गोल्ड की वैल्यू देख ली कि भाई एक ग्राम गोल्ड ले लो, क्योंकि गोल्ड एक ऐसा मेटल है जो सब जगह देखने को मिलता है और इसकी वैल्यू यूनिवर्सल है। तो क्या करा मैंने, मैंने बस गोल्ड उठाया और मैंने कहा भाई एक ग्राम इंडिया में कितने का, एक ग्राम यूएस में कितने का, दोनों को फिक्स करो, एक्सचेंज रेट चेक करो। तो गोल्ड की टर्म्स में जब चेक करा तो क्या निकल के आया, इस तरीके से सेट हुआ। सिमिलरली अगर आपको किसी फॉरेन करेंसी की टर्म्स में करना हो तो वो फॉरेन करेंसी हमेशा डॉलर होता है। वो फॉरेन करेंसी हमेशा कितना होता है? डॉलर। जैसे हमने बोला कि अगर हमें फॉर एग्जाम्पल हमें एक डॉलर लेना है तो हमें कितने पैसे देने पड़ेंगे, तो आया कि एट्टी रुपीज देने पड़ेंगे, ठीक है। और अगर किसी यूएई के बंदे को जो यूएई से है उन्हें एक डॉलर लेना है तो उन्हें एक डॉलर के कितने देने पड़ेंगे, लेट सपोज ए ई डी फोर यानी कि चार दिरहम। एक डॉलर लेना है तो चार दिरहम का है, तो हमने कहा बस हो गया काम। अब डॉलर की टर्म्स में हम दोनों की वैल्यू बराबर रख सकते हैं कि अस्सी रुपये किसके बराबर हैं, चार दिरहम के बराबर हैं। कटिंग कर दो अगर, तो इसका मतलब ये हो गया कि जो एक एईडी है यानी जो एक दिरहम है वो बीस रुपए का आएगा। हो गया या नहीं हो गया? तो हमने क्या करा, हमने करेंसी को फिक्स करा, हम मतलब गवर्नमेंट ने फिक्स करा in terms of some external standard that is gold और सम फॉरेन करेंसी। तो इसको हम लोग फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम बोलते हैं। Sir flexible exchange rate system क्या होता है? फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम में जो करेंसी का जो रेट है या जो foreign exchange rate है जो फिक्स होता है वो मार्केट फोर्सेस से होता है। फ्लेक्सिबल में गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होता। जो एक्सचेंज रेट सेट होगा बेटा जी मार्केट फोर्सेस से होगा कि मार्केट में डिमांड किसकी ज़्यादा उसका रेट ज़्यादा, सप्लाई जिसकी ज़्यादा उसका रेट कम, सप्लाई ज़्यादा तो रेट कम होता है, है ना। तो क्या याद रखना है, देखो ये है डिमांड कर्व ये है सप्लाई कर्व, ये है इक्विलिब्रियम, ठीक है, ऐसा मार्केट इक्विलिब्रियम इसको बोलते हैं। परफेक्ट है। अब अगर सामने जो रेट आएगा, ये इस रेट को हम foreign exchange rate बोलते हैं। इस रेट को क्या बोलते हैं हम? Foreign exchange rate. तो जो डिमांड है और जो सप्लाई है, जो जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे, सामने जो रेट आएगा उसको हम foreign exchange rate बोलते हैं। और, और ये जो रेट है ये मार्केट फोर्सेस पे डिपेंड करता है कि सपोज किसी भी करेंसी की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, डिमांड अगर बहुत ज़्यादा बढ़ रही है तो उसका क्या इंपैक्ट आएगा। देखो डिमांड बढ़ेगी तो राइट में शिफ्ट हो जाएगा। अभी नया इक्विलिब्रियम ये बना तो अब जो रेट है वो ये आ जाएगा आर वन, तो रेट बढ़ गया। देखो डिमांड कम हो जाएगी सिमिलरली तो रेट कम हो जाएगा। जैसे अगर डिमांड कम हो जाए तो डिमांड लेफ्ट में आ जाएगी, इधर आ जाएगी अगर कम हो जाए तो। अब ये नया इक्विलिब्रियम है ई टू, तो अब रेट कम हो गया are to. तो हमारे पास किसी भी करेंसी की अगर जो हम रेट है वो उसकी डिमांड सप्लाई से सेट कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, basically flexible exchange rate system. ठीक हो गया। अब तीसरा और लास्ट जो आता है वो इसी से रिलेटेड है, इसी से रिलेटेड उसको हम क्या बोलते हैं, managed floating exchange rate system. Sir manage floating का क्या मतलब है? मैनेज फ्लोटिंग का मतलब ये होता है बच्चे कि हम लोग जो एक्सचेंज रेट सेट करेंगे ना वो तो ऐसे ही करेंगे डिमांड सप्लाई से, ऐसे ही होगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, वो ऐसे ही होगा। लेकिन अगर वो कुछ डिजायरेबल वैल्यू से ज्यादा जा रहा है, सपोज फॉर एग्जाम्पल हमारे पास सपोज ये डिमांड है, ये सप्लाई है, मार्केट में ये रेट निकल के आया और ये 75 निकल के आया, यानी एक डॉलर का जो रेट है वो 75 निकल के आया फॉर एग्जाम्पल। अब आरबीआई जो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, जो हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, वो ये चाहता था कि ये जो रेट है ना ये 70 से ऊपर ना जाए, ये 70 से ऊपर ना जाए। तो इस केस में आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई के पास पिटारा है। RBI is the custodian of foreign exchange reserve. हमारा जो आरबीआई है उसके पास सारा foreign exchange पड़ा होता है, यानी foreign exchange की सप्लाई सारी किसके पास है, आरबीआई के पास है। तो आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई इस पिटारे में से निकाल के मार्केट में सप्लाई छोड़ देगा। उससे क्या होगा, सप्लाई बढ़ जाएगी। सप्लाई बढ़ गई, सप्लाई बढ़ने से क्या होगा, ये नया इक्विलिब्रियम आएगा और जो रेट है वो नीचे आ गया, that is 70। तो आरबीआई ने क्या करा, आरबीआई ने अपने कंट्रोल की वजह से एक्सचेंज रेट को थोड़ा बहुत, याद रखना थोड़ा बहुत, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस कर लिया। उसको हम बोलते हैं managed floating exchange rate system, कि जब आरबीआई एक्सचेंज रेट को अपने आधार पे अपने हिसाब से मैनेज कर पाए, उसको हम manage floating exchange rate system बोलते हैं। आओ चेक करें जरा।
क्या है हमारे पास? Sir what is the fixed exchange rate system? Fixed exchange rate system refers to a system in which exchange rate is fixed by the government. मैंने आपको समझा दिया। पर्पस क्या होता है? इज टू इंश्योर स्टेबिलिटी, ताकि स्टेबिलिटी बनी रहे, हर चीज स्टेबल रहे, बहुत ज्यादा ऊपर नीचे ना हो रेट बार बार। Under this system each country keeps the value of its currency fixed in terms of some external standard. वो एक्सटर्नल स्टैंडर्ड इधर गोल्ड होगा और कोई foreign exchange होगा, है ना। When value of domestic currency is tied with the value of another currency, another currency के साथ होगा तो उसको हम पैगिंग बोलते हैं। And if the value is tied in terms of gold, gold की टर्म्स में कर रहे हो तो उसको हम पैरिटी वैल्यू बोल देते हैं। ठीक हो गया, परफेक्ट है। तो इसको हम फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम बोलते हैं। सर फ्लेक्सिबल क्या होता है? फ्लेक्सिबल में मैंने आपको बता ही दिया, जब एक्सचेंज रेट कैसे फिक्स्ड होगा, when the exchange rate is fixed with the help of market forces, demand supply से भैया, है ना। Flexible exchange rate is a system in which external exchange rate is determined by forces of demand and supply. ठीक है, value of currency is allowed to fluctuate freely, आराम से ऊपर नीचे हो सकता है, डिमांड सप्लाई के साथ ज्यादा कम चलता रहेगा, वो एक जगह रुकेगा नहीं। ठीक है, there is no official intervention of the government, सरकार का ऐसा कोई भी इंटरवेंशन नहीं देखने को मिलेगा आपको इस सिस्टम में। The exchange rate is determined by market, that is बहुत सारे इंटरेक्शंस बैंक का, फर्म का, अदर इंस्टीट्यूशंस का, ये सब हमारे को देखने को मिलता है। It is also known as floating exchange rate. इसका दूसरा नाम क्या होता है? Floating exchange rate. Then we have manage floating exchange rate system. Sir manage floating क्या होता है? मैनेज फ्लोटिंग मैंने आपको बता ही दिया कि होगा तो मार्केट फोर्सेस से, लेकिन सेंट्रल बैंक आरबीआई बीच में इन्फ्लुएंस करेगा। It refers to a system in which exchange rate is determined by market forces. Central bank influences the exchange rate through intervention in the market. ठीक है, हाइब्रिड है ये दोनों का, ये याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। इस सिस्टम को हम हाइब्रिड बोलते हैं पुराने दोनों सिस्टम्स का, क्योंकि फिक्स्ड भी है, गवर्नमेंट उसको ऊपर नीचे जाने नहीं दे रहा, और फ्लेक्सिबल से वो सेट हो रहा है, मार्केट फोर्सेस से वो सेट हो रहा है। In this system, central bank intervenes in foreign exchange market to restrict the fluctuation within certain limits. This word is very important, certain limits. ठीक है, the exchange rate, uh, the aim is to keep the exchange rate closer to the targets. Targets के क्लोज रहना चाहिए। उसके बाद for this central bank maintain reserves, अपने रिजर्व्स की मदद से वो करता है। रिजर्व्स की मदद से मैंने बता दिया आपको कैसे। It is known as dirty floating, इसको हम डर्टी फ्लोटिंग भी बोलते हैं। अब आ रहा है हमारे पास एक शब्द बच्चों, डीवैल्यूएशन, रीवैल्यूएशन। आओ इसको समझने की कोशिश करते हैं। Sir what is devaluation and revaluation? देखो डीवैल्यूएशन और रीवैल्यूएशन जो है ना काफी सिमिलर शब्द हैं किसके?
डेप्रीसिएशन एंड एप्रिसिएशन के। But always remember these are similar but different. Similar हैं लेकिन अलग हैं। एप्रिसिएशन का मतलब भी करेंसी का वैल्यू बढ़ना होता है, रीवैल्यूएशन का मतलब भी वैल्यू बढ़ना होता है, डीवैल्यूएशन का मतलब भी वैल्यू कम होना होता है, डेप्रिसिएशन का मतलब भी वैल्यू कम होता है। बट यहाँ पे जो वैल्यू कम हो रही थी डेप्रीसिएशन और एप्रिसिएशन में वैल्यू कम या ज़्यादा हो रही थी, वो किसके थ्रू हो रही थी? मार्केट फोर्सेस के द्वारा। मतलब कि इसके अंदर गवर्नमेंट का कोई भी इंटरवेंशन नहीं था। डिमांड सप्लाई से ऊपर नीचे होती है foreign exchange की वैल्यू। लेकिन अगर हम बात करें कि सर डीवैल्यूएशन और रीवैल्यूएशन में क्या फ़र्क है, तो सर डीवैल्यूएशन और रीवैल्यूएशन में जो फ़र्क है वो ये है कि यहाँ पे जो भी होगा वो सब गवर्नमेंट करेगी। वो सब कौन करेगा? गवर्नमेंट करेगी। इट मीन्स यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हो रही होंगी या जो भी ऊपर या नीचे होगा सरकार खुद करेगी। जैसे 1991 में हमने एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, जब न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आया, आप इंडियन इको में ही पढ़ोगे ये चीज़, एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए खुद को डीवैल्यू करा था। खुद को डीवैल्यू क्यों करा था? क्योंकि हमें एक्सपोर्ट बढ़ाने थे, कम करी थी अपनी वैल्यू। उससे क्या हुआ, सामने वाले को सस्ता पड़ा तो एक्सपोर्ट ज़्यादा हुआ, तो हमारे पास रिजर्व्स आए काफ़ी, हम शॉर्टेज में हो गए थे रिजर्व्स के। तो डीवैल्यूएशन गवर्नमेंट करता है। अगर गवर्नमेंट करता है तो कौन से सिस्टम में चलेगा? फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में। और अगर खुद मार्केट फोर्सेस से होता है तो ये किसमें चलता है? फ्लेक्सिबल में, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट में चलता है। चलो देखो जी, सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? Devaluation refers to reduction in the value of domestic currency by the government. Very important, सरकार करेगी भाई यहाँ पे। It refers to increase in the value of domestic currency by the government. Okay, अब डीवैल्यूएशन सरकार कर रही है और basically fix exchange rate regime के अंडर, यहाँ पे फ्लेक्सिबल के अंडर। डीवैल्यूएशन और डेप्रिसिएशन का डिफरेंस है बच्चे, ठीक है। उसके बाद करेंसी में जो भी काम हो रहा है it is due to government, it takes place due to market forces. Then it takes place under fixed exchange rate system, it takes place under flexible exchange rate system. Alright, चलो जी, फिक्स रेट और फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट में क्या फर्क होता है? ये फिक्स होता है गोल्ड या किसी अदर करेंसी की टर्म्स में, ये होता है डिमांड सप्लाई से, करेक्ट है। गवर्नमेंट का कंट्रोल इसमें पूरा कंट्रोल होता है, यहाँ पे गवर्नमेंट का कोई भी कंट्रोल नहीं होता। उसके बाद स्टेबिलिटी, बेसिकली यहाँ पे ज़्यादा स्टेबिलिटी रहती है, यहाँ पे ऊपर नीचे कम ज़्यादा होता रहता है। अब हमारे पास एक टॉपिक आ रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं the demand for foreign exchange, कि करेंसी की डिमांड कब आती है, आपको कभी भी foreign exchange की जरूरत कब पड़ेगी। नंबर वन, देखो सबसे पहले डिमांड कब पड़ेगी, जब आप कुछ इंपोर्ट करोगे। इसके सिर्फ हेडिंग सेटिंग्स आपको पता होनी चाहिए, ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है।
अगर आप कुछ इंपोर्ट करोगे, यानी जब भी आप बाहर से कोई सामान खरीदोगे, अगर मुझे ये स्वेट शर्ट या हुडी मुझे बाहर से खरीदनी है तो मुझे बाहर की करेंसी में पैसा देना पड़ेगा ना, तो मुझे ज़रूरत पड़ेगी, तो डिमांड कब होगी अगर मैं कुछ बाहर से इंपोर्ट करता हूँ। नंबर टू, टूरिज्म। अगर आप बाहर घूमने के लिए जाते हो, किसी और कंट्री में जाते हो, तो आपको ज़रूरत पड़ेगी ना टूरिज्म के केस में। Number three, unilateral transfer sent abroad. Sir unilateral क्या होता है? देखो दो प्रकार के ट्रांसफर्स होते हैं, यूनिलेटरल, बायलेटरल। जब एक कंट्री के बीच में होता है, मतलब एक ने भेज दिया बस, सिंगल साइडेड, इसको हम यूनिलेटरल बोलते हैं। बायलेटरल, एक ने भेजा और फिर उधर से भी कुछ ना कुछ एक्सचेंज आया, तो unilateral is single sided, bilateral is two sided. यहाँ पे यूनिलेटरल की बात हो रही है कि अगर आपको बाहर कुछ भेजना है, फॉर एग्जाम्पल आपका कोई रिलेटिव यूएस में रहता है, उसको पैसे भेजने हैं, तो डॉलर में भेजने पड़ेंगे ना बेटा जी, तो वहाँ पे डिमांड करोगे आप डॉलर की, तभी तो भेज पाओगे। उसके बाद purchase of assets in foreign country, अगर आपको बाहर कोई एसेट खरीदना है, कोई लैंड, शेयर, प्रॉपर्टी कुछ भी खरीदनी है, देना पड़ेगा पैसा बाहर, डिमांड बढ़ेगी। स्पेकुलेशन, कई लोग स्पेकुलेशन के लिए खरीदते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल अभी डॉलर एट्टी रुपीज़ का है, जब डॉलर एट्टी फाइव का हो जाएगा तो बेच देंगे, उन्हें एट्टी फाइव मिल जाएंगे। खरीदा था एट्टी में, स्पेकुलेट कर लिया, इसको हम बोलते हैं स्पेकुलेशन। ठीक है जी। Reasons for rise in demand, ये सब यही सेम रीजन लिखे हुए हैं। जब प्राइस करेंसी का गिरता है, इंपोर्ट्स होते हैं उस करेंसी में चीपर, तो इंपोर्ट बढ़ते हैं, उस वजह से डिमांड भी बढ़ती है। जैसे कि अगर वन यूएस डॉलर 74 से 70 हो जाए, यानी जो चीज़ पहले 74 में आती थी अब 70 में आ रही है, सस्ती पड़ रही है हमें, तो क्या होगा, इंपोर्ट जो होंगे वो बढ़ जाएंगे। सही है जी, परफेक्ट है। अब उस कंट्री में जब सब सस्ता होगा तो टूरिज्म भी बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, सीधी सीधी सी बात है। When price of foreign currency falls, its demand rises as more people want to make gains from speculation activities. दूसरा, सस्ता होगा तो पहले जो डॉलर 74 का था अभी 70 में मिल रहा है, लोग खरीदना चाहेंगे कि भाई खरीद लो अभी सस्ता है, कल फिर महंगा होगा तो बेच देंगे। सस्ते में सामान खरीदना पसंद करते हैं ना लोग, ये रीज़न है। अच्छा जी, अब डिमांड कर्व कैसा बनेगा? ऑब्वियस सी बात है, अगर रेट कम होगा तो डिमांड ज़्यादा होगी, रेट ज़्यादा होगा तो डिमांड कम हो जाएगी। ये तो सीधी सीधी सी बात है। रेट का और डिमांड का इनवर्स रिलेशनशिप होता है कि फॉर एग्जांपल जो रेट है दस रुपये है तो डिमांड हंड्रेड है, रेट ट्वेंटी हो गया तो डिमांड फिफ्टी हो गई, है ना। तो अगर इसको अब आपको प्लॉट करना हो तो इधर ले लो आप फिफ्टी, हंड्रेड, ये तो आ गई क्वांटिटी यानी डिमांड, इधर रेट ले लो दस और बीस, ये आपका foreign exchange rate है, ठीक है। जब रेट टेन था तो हंड्रेड यूनिट्स की डिमांड थी, रेट टेन है तो हंड्रेड यूनिट्स की डिमांड है। जब रेट ट्वेंटी हो गया यानी महंगा हो गया, रेट ट्वेंटी हो गया तो डिमांड फिफ्टी यूनिट्स की रह गई बस, डिमांड रह गई बस फिफ्टी यूनिट्स की। तो जो डिमांड का है क्या वो इस तरीके से डाउनवर्ड स्लोपिंग बन जाएगा?
बन गया नहीं बन गया? तो इस तरीके से आप foreign exchange rate को डिफाइन कर सकते हो डिमांड कर्व की मदद से, ठीक है। तो जब भी रेट का और डिमांड का आप रिलेशन देखोगे तो आपको किस तरीके का देखने को मिलेगा, रेट का डिमांड के साथ रिलेशन आपको देखने को मिलेगा इनवर्स। अगर रेट ज़्यादा होगा तो डिमांड कम हो जाएगा, तो डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग हमेशा सामने आपको देखने को मिलता है। सप्लाई की अगर हम बात करें तो सप्लाई कहाँ से आएगा, कब आएगा, किस तरीके से आएगा। तो अगर मैं सप्लाई की बात करूं तो अब बाहर से पैसा आना है, कब आएगा? अगर आप एक्सपोर्ट करते हो, जो आपने ऊपर पढ़ा ना उसका अपोजिट कर दो सारे पॉइंटर्स। एक्सपोर्ट करोगे तो पैसा आएगा हमारे पास, टूरिज्म इंडिया में होगा तो बाहर से पैसा आएगा, यूनिलेटरल ट्रांसफर्स बाहर से हमारे यहाँ आएंगे तो पैसा आएगा, रुपया जब सस्ता होगा तो लोग खरीदेंगे, पैसा आएगा। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिससे सप्लाई बढ़ती है हमारे पास foreign exchange की। नंबर वन, एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट करेंगे तो पैसा आएगा। फॉरेन इन्वेस्टमेंट, जैसे आप बाहर एसेट खरीद रहे थे, वो लोग भी तो एसेट खरीद सकते हैं इंडिया में, तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट से भी आपके पास पैसा आता है। अगला रेमिटेंस फ्रॉम अब्रॉड, इस बार पैसा वहां से आ रहा है। स्पेकुलेशन, स्पेकुलेट करने के लिए जब सस्ता होगा तो जनता वहां की आपका रुपया खरीदेगी, ताकि जब महंगा हो तो बेचें, राइट। चलो जी, रीजंस में वापस से वही लिखा हुआ है, when price of foreign currency rises domestic goods become relatively cheaper. जब कोई भी फॉरेन करेंसी का रेट बढ़ता है तो डोमेस्टिक करेंसी चीपर हो जाती है। वही सीधी सीधी बात मैंने अभी आपको बताया, अगर कोई फॉरेन करेंसी अप्रिशिएट होती है तो आप डेप्रिशिएट हो जाते हो, आप चीप हो जाते हो। The foreign currency, it includes the foreign country to increase their import from the domestic country, यानी कि इंपोर्ट्स बढ़ने लगते हैं क्योंकि सामने वाले को चीप पड़ रही होती है ये वाली करेंसी। अच्छा, if price of one US dollar rises from 70 to 74, अब सोचो एक डॉलर में पहले 70 रुपीस देने पड़ते थे, अभी 74। इससे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से मत सोचो, अब उनके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, चलो अपने से ही सोच लो। पहले जो आपको डॉलर 70 में मिलता था, अभी 74 में मिलता है, तो आप डेप्रीशिएट हो गए ना, 70 की वैल्यू ही नहीं रही। पहले 70 में आ जाता था, अब 70 में आता ही नहीं है, अब कितने में आता है? 74 में। आप हो गए डेप्रीशिएट, तो सामने वाला अप्रिशिएट हो गया, उसकी वैल्यू बढ़ गई। उसकी वैल्यू अगर बढ़ गई तो वो कम पैसे में आपका ज़्यादा सामान खरीद सकता है। पहले उसको एक डॉलर में सिर्फ 70 रुपीज़ का सामान मिलता था, अभी एक डॉलर में 74 का सामान मिलता है। तो, तो आप एक्सपोर्ट ज़्यादा कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, है ना, क्योंकि वो लोग यार ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं ना, उनको आपका सामान सस्ता पड़ रहा है, तो एक्सपोर्ट बढ़ेगा, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो पैसा आएगा हमारे पास, सप्लाई होगा, ठीक है। supply of foreign exchange, सीधी सीधी सी बात है भाई, अगर रेट बढ़ता है तो सामने वाला हमारा ज़्यादा सामान मांगता है, हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है तो वहाँ से सप्लाई ज़्यादा आता है। जैसे कि हम लोग अगर चलें कि अगर रेट 10 से 20 हो गया तो सप्लाई 100 से 200 हो जाएगा। सर सप्लाई ज़्यादा कैसे होगा? देखो भाई, रेट अगर बढ़ेगा तो इससे क्या होगा, एक्सपोर्ट भी बढ़ेंगे, है ना। रेट बढ़ने का मतलब सामने वाला अप्रिशिएट, आप डेप्रिशिएट, आप डेप्रिशिएट होते हो तो एक्सपोर्ट बढ़ते हैं, एक्सपोर्ट बढ़ेंगे तो उससे सप्लाई हमारे पास ज़्यादा आएगा। परफेक्ट है। तो अगर हम इसको प्लॉट करें अब कि भाई पहले क्वांटिटी 100, फिर 200, रेट 10 और 20। जब 10 था तो क्वांटिटी 100 थी, जब 20 हो गया तो क्वांटिटी 200 हो गई। तो बेसिकली रेट बढ़ने से सप्लाई बढ़ता है, सप्लाई कर्व ऊपर की तरफ जाता हुआ मिला। परफेक्ट हो गया। चलो सर, सप्लाई कर्व भी हमें बनाना आ गया, डिमांड कर्व भी हमें बनाना आ गया। Foreign exchange rate is determined in the market. Exchange rate हमें कैसे सेट करा जाता है मार्केट में? तो यार ये तो सिंपल सी बात है, अभी ऊपर भी मैंने आपको सिखा दिया कि अगर आपको एक्सचेंज रेट सेट करना है तो foreign exchange rate सेट करने के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, डिमांड और सप्लाई, है ना। आपने पढ़ा कि एक डिमांड चाहिए, एक सप्लाई चाहिए। डिमांड कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होता है, सप्लाई कर्व हमेशा अपवर्ड स्लोपिंग कर्व होता है। अभी सीखा आपने ऊपर, डिमांड कर्व नीचे, सप्लाई कर्व ऊपर। जहां पे ये इंटरसेक्ट करेंगे इसको हम इक्विलिब्रियम बोलते हैं, और इसके सामने जो रेट होगा इसको हम इक्विलिब्रियम एक्सचेंज रेट बोल देते हैं। इसको हम क्या बोल देते हैं? इक्विलिब्रियम एक्सचेंज रेट, ठीक है। अब सर अगर, अगर रेट कम हो तो उससे क्या होगा? रेट कम होने से, रेट कम होने से जो डिमांड है वो बढ़ेगी। देखो ध्यान से समझना मेरी बात, अगर रेट कम होगा तो डिमांड बढ़ जाएगी लेकिन सप्लाई कम हो जाएगी, क्योंकि आप अभी पढ़ के आए हो कि रेट के साथ डिमांड का रिलेशन इनवर्स है, रेट के साथ सप्लाई का रिलेशन डायरेक्ट है। तो रेट कम होने से डिमांड तो बढ़ गया, सप्लाई कम हो गई, तो डिमांड ग्रेटर देन सप्लाई हो गया, इसको हम एक्सेस डिमांड बोलते हैं। तो अभी फिलहाल अगर देखा जाए तो देखो ये क्वांटिटी है, यानी यही डिमांड है, यही सप्लाई है, इतने रेट पे दोनों खुश है ना। अगर रेट कम हो जाए, फॉर एग्जांपल मैं रेट को यहाँ ले आऊँ, आर वन, इसको यहाँ ले आऊँ, तो इससे क्या होगा, देखो सबसे पहले सप्लाई जो है कम हो जाएगा, सप्लाई सिर्फ इतना रह जाएगा रेट कम होने से। रेट कम हुआ तो सप्लाई कम हो गया, लेकिन जो डिमांड है वो बढ़ रहा है। जो डिमांड है, डिमांड तो बढ़ के आ गया इतना, ये हो गया डिमांड। अब देखो सप्लाई सिर्फ इतनी सी है, डिमांड इतनी ज़्यादा है, तो इस पर्टिकुलर पूरे रीजन में, इस रीजन में इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्सेस डिमांड, एक्सेस डिमांड। और सर इसका अपोजिट, अगर रेट ज़्यादा हो तो, अगर रेट ज़्यादा होगा तो डिमांड हो जाएगी कम, सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, तो इसका मतलब डिमांड कम सप्लाई ज़्यादा, इसको हम बोलते हैं एक्सेस सप्लाई। इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सेस सप्लाई। तो अगर रेट को मैं ज़्यादा ले लूँ, सपोज यहाँ ले लूँ आर टू, रेट बढ़ा दो, अब इससे क्या होगा देखो, रेट बढ़ने से इस बार ये डिमांड कर्व बनेगा, ये डिमांड हो जाएगी, डिमांड कम हो गई रेट बढ़ने से, डिमांड कर्व है ना ये, और जो सप्लाई है वो इतनी। तो देखो ये जो गैप आया, क्योंकि डिमांड मात्र इतनी सी है, डिमांड सिर्फ इतनी है और सप्लाई देखो इतनी ज़्यादा है, ये पूरी सप्लाई है, तो डिमांड सिर्फ इतनी ही है, सप्लाई इतनी ज़्यादा है, तो ये जो गैप है इन दोनों के बीच में, इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सेस सप्लाई। तो जो रेट डिफाइन होगा वो तो जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे उसके सामने होगा, लेकिन excess demand excess supply, rate कम होगा तो एक्सेस डिमांड आएगी, रेट ज़्यादा होगा तो एक्सेस सप्लाई आएगी। ठीक है, देखो क्या लिखा है हमारे पास, Equilibrium exchange rate is determined at a level where demand and foreign exchange is equal to supply for foreign exchange. जहां पे भी जो demand for foreign exchange है, ये demand for foreign exchange, अरे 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 साथ दिया करो हमारा भाई, ये जो demand for foreign exchange है किसके बराबर आ जाएगा, supply for foreign exchange के। यहाँ पे ये सामने रेट होगा। अब देखो अगर रेट कम होगा तो एक्सेस डिमांड निकल के आएगा, रेट ज़्यादा होगा तो एक्सेस सप्लाई निकल के आएगा। क्लियर हुआ? ठीक है। The below diagram, demand and supply are measured on x axis, rate on y axis. आपको पता ही है, इधर डिमांड सप्लाई लिया, इधर रेट लिया है। DD demand curve downward sloping curve हो गया, SS supply curve upward sloping हो गया, इक्विलिब्रियम पॉइंट ई है, इसके सामने एक्सचेंज रेट मिलता है। Exchange rate when it is not at equilibrium, exchange rate अगर इक्विलिब्रियम पे नहीं होता तो बता दिया मैंने आपको, ऊपर होगा तो एक्सेस सप्लाई, नीचे होगा तो एक्सेस डिमांड, ये पता होना चाहिए। चलो sir, sir change in exchange rate, क्या हम लोग को ये टॉपिक देखना है? चेंज इन एक्सचेंज रेट बड़ा सिंपल सा टॉपिक है कि अगर डिमांड चेंज होती है तो उसका रेट पे क्या इंपैक्ट आता है। देखो जरा, ऐसा ही टॉपिक हमारे पास सप्लाई का है, बस एक बार गो थ्रू करने वाला टॉपिक है, एज if आपसे बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। ये डिमांड कर्व है, सप्लाई कर्व है, इक्विलिब्रियम है, रेट है, क्वांटिटी है। अब डिमांड अगर चेंज होगी तो या डिमांड बढ़ेगी या कम होगी। डिमांड बढ़ी तो डिमांड बढ़ी तो राइट में आएगा, यहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, यह नया इक्विलिब्रियम है, इसके सामने जो रेट होगा रेट बढ़ जाएगा। इसका मतलब अगर डिमांड बढ़ती है तो रेट बढ़ता है सर, ठीक है। अब इसका अगर अपोजिट करें, ये डिमांड कर्व, ये सप्लाई कर्व, ये इक्विलिब्रियम, इसके सामने रेट है, अगर डिमांड कम हो जाए तो लेफ्ट में आएगी, तो ये होगा नया इक्विलिब्रियम, रेट कम हो जाएगा। डिमांड कम होती है तो रेट कम हो जाता है। परफेक्ट है या नहीं है सर? अभी तो ऊपर इनवर्स आया था। देखो बेटा दो बातें हैं, बड़े ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। रेट का डिमांड से रिलेशन, डिमांड से रिलेशन कैसा है? इनवर्स, ठीक है। रेट बढ़ता है तो डिमांड कम होती है, रेट कम होता है तो डिमांड ज्यादा होती है, लेकिन डिमांड का रेट से रिलेशन, दो अलग-अलग बातें हैं।
डायरेक्ट है। देख रहे हो, अगर डिमांड बढ़ती है, किसी भी चीज की डिमांड बढ़ेगी तो वो महंगा होगा ना, तो डिमांड का रिलेशन रेट से देख रहा हूं, और अगर रेट से डिमांड का देखूं तो वो इनवर्स है। तो इन बातों का ध्यान रखना, यहां काफी कंफ्यूजन होता है और बच्चों को बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है ये। अच्छा, अभी तक आप सप्लाई क्या बढ़ के आए हो, सप्लाई क्या बढ़ के आए हो? देखो आप बोलते थे कि रेट बढ़ा सर तो सप्लाई बढ़ जाएगा, रेट कम होगा तो सप्लाई कम हो जाएगा, लेकिन अब उल्टा पढ़ना है, अब ये नहीं पढ़ना, अब उल्टा पढ़ना है। अगर सप्लाई बढ़ जाएगा तो रेट कम हो जाएगा। मार्केट में किसी भी चीज़ की ज़्यादा सप्लाई होती है तो सस्ता हो जाता है ना, तो सप्लाई बढ़ेगा तो रेट कम होगा, सप्लाई कम होगा तो रेट बढ़ जाएगा। सर हमें एग्जाम में कैसे पता चलेगा? लैंग्वेज से। मैं तुम्हें एग्जाम डेज में क्वेश्चंस कराऊंगा इंपॉर्टेंट, चिंता मत करना। ये रेट है, क्वांटिटी हर साल कराता हूँ वैसे मैं, पिछले साल भी मैंने कराए थे, वो भी आप चेक कर सकते हो अगर आपको जल्दी है तो। सप्लाई कर्व, अगर सप्लाई बढ़ जाए तो राइट में आ जाएगा, देखो इधर आ जाएगा, देखो सप्लाई बढ़ने से जो रेट है वो कम हो गया, आ गया, सप्लाई बढ़ने से रेट कम हो गया, और सप्लाई कम हो जाए तो रेट बढ़ जाएगा, वो आप खुद बना के देखना कर। आ गया ना, मिल गया रिलेशनशिप। तो दो बातें हैं बेटा जी याद रखना है, डिमांड का सप्लाई से और सप्लाई का डिमांड से कैसा रिलेशन है। Increase demand, decrease in demand मैंने आपको दिखा दिया। ऐसे ही चेंज इन सप्लाई में डिक्रीज इन सप्लाई और इंक्रीज इन सप्लाई भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है जी। Foreign exchange market हमारे सिलेबस में नहीं है इस बार, हमारे सिलेबस में गिवन नहीं है। आ, तो हमारा foreign exchange rate यहाँ पे हो जाता है समाप्त। एक छोटा सा टॉपिक है इसके अंदर, merits and demerits of exchange rate system, वो मैं आपको सेपरेटली करा दूंगा एक छोटी सी वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही। Foreign exchange rate हमारा समाप्त होता है, मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा। स्टिल कोई प्रॉब्लम आती है तो just let me know in comment section, उसको दूर करेंगे। और अगली क्लास में हम बीओपी डिस्कस करने वाले हैं। Thank you so much everyone, I am gonna see you all super soon. Till then take care, bye bye.